So welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे political science के बारे में। political science के बी ए 3rd semester में जो छात्र छात्राएँ हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये लेक्चर होगा। ये साल model paper है 2025 की परीक्षाओं के लिए। यही क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव परीक्षाओं को लेकर के आपके लगातार कमेंट्स आ रहे थे कि गुरुजी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पेपर करवाइए या ऑब्जेक्टिव टाइप के model paper लाइए जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हों जो कि पिछले 2-3 वर्षों में पूछे गए हों। तो इसी श्रृंखला, अ, के तहत मैं एक प्रकार से आ चुका हूं आपके समक्ष इंपॉर्टेंट 100 MCQs के माध्यम से आपको एक प्रकार से पिछले 2-3 वर्षों में जो पूछे गए क्वेश्चंस हैं उनसे अवगत करवाऊंगा। उन प्रश्न के क्या सही उत्तर हैं उसको आपको बताने का प्रयास किया जाएगा। तो यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप के 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आज के वीडियो के माध्यम से मैं डिस्कस करूंगा। Political science BA 3rd semester सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप किसी भी विश्वविद्यालय से संबंधित हैं, ठीक है। आपको political science के बी ए 3rd semester में क्या पढ़ना होता है, तो political science में आपको बी ए 3rd semester में आपको पढ़ना होता है political process in India, Bharat में राजनीतिक प्रक्रिया के बारे में आपको पढ़ना होता है। कुछ बच्चे एक प्रकार से जो हैं वो डीडीयू से होंगे तो डीडीयू के लिए इंपॉर्टेंट है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही आप देखेंगे राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी, ठीक है, माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी, महाराजा सुहेलदेव स्टेट यूनिवर्सिटी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आगरा यूनिवर्सिटी, ऐसे और तमाम प्रकार की यूनिवर्सिटी जिनकी परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव हो रही हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और बाकी जिनकी ऑब्जेक्टिव नहीं हो रही मेजर की, उनकी माइनर की ऑब्जेक्टिव होंगी, जैसे राम मनोहर लोहिया, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय, ठीक है, और सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी, इन सभी की ऑब्जेक्टिव परीक्षाएं माइनर वाली होंगी, तो उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा क्योंकि माइनर में भी यही सिलेबस है। क्लियर? तो political process in India से बनने वाले most important 100 क्वेश्चंस के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे। क्लियर? आइए एक एक प्रश्नों को हम बहुत ही बारीकी के साथ समझते हुए आगे बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भाई, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। पहला क्वेश्चन आ चुका है, परिसीमन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? परिसीमन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त जो होता है ये परिसीमन आयोग का अध्यक्ष होता है। मुख्य चुनाव आयुक्त जो होता है वही एक प्रकार से परिसीमन मतलब क्या होता है कि कितने एरिया पर चुनाव होना है या कौन से एरिया को अलग करके दूसरा संसदीय क्षेत्र घोषित करना है, कोई विधायकी क्षेत्र घोषित करना है, कोई जिला पंचायत का क्षेत्र, कोई क्षेत्र पंचायत काटना है, या कोई प-, जो है ग्राम में एक प्रकार से कोई संशोधन करना है। परिसीमन बेसिकली वही होता है। तो मुख्य चुनाव आयुक्त जो कि चुनाव का मुखिया होता है, चुनाव को करवाने वाला होता है, वही करता है। मुख्य चुनाव आयुक्त के अलावा उसके दो सलाहकार भी होते हैं, दो सहायता के लिए, जो कि जिनको अन्य चुनाव आयुक्त भी कहते हैं, ठीक है, तो वो भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आ चुका है आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, तारकुंडे समिति तथा गोस्वामी समिति का किससे संबंध है? तो तारकुंडे समिति और गोस्वामी जो समिति बनाई गई थी ये चुनाव व्यवस्था में जो है सुधार करने के लिए बनाई गई थी। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर होगा। पिछले वर्ष परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है।
अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रश्न है, भारत की विदेश नीति के मूल सिद्धांतों का समावेश भारतीय सिद्धांत के किस अनुच्छेद में किया गया है? भारत की जो विदेश नीति है, जो फॉरेन पॉलिसी है, उसके जो मूल सिद्धांत है उसका समावेश भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 51 में, अनुच्छेद अनुच्छेद इक्यावन में किया गया है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आ चुका है, भारत सोवियत शांति मैत्री और सहयोग संधि कब हुई थी? भारत और सोवियत के बीच में जो शांति जो है मैत्री और सहयोग की संधि जो हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। परीक्षा में आ सकता है तो इन प्रश्नों को आप नोट डाउन करते हुए चलेंगे, ठीक है। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आ चुका है, प्रथम एशियाई संबंध सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो प्रथम एशियाई संबंध सम्मेलन जो आयोजित हुआ था वो न्यू दिल्ली में हुआ था। कहाँ पर भैया? नई दिल्ली में हुआ था। ये सब ध्यान रखेंगे, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विदेश नीति आधारित है किस पर? सैनिक संगठन पर नहीं, तटस्थता पर नहीं, असहयोग पर नहीं, गुट निरपेक्षता पर। बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आ चुका है। प्रश्न है, भारत रूस संबंधों में एक नया काल तब आया जब भारत रूस ने निम्न साझेदारी का निर्णय की निर्णय लिया। किसका? तो भारत और रूस के संबंधों में एक नया काल तब आया जब भारत रूस ने एक प्रकार से सामरिक साझेदारी का निर्णय लिया। सामरिक साझेदारी ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आ चुका है, भारतीय विदेश नीति आधारित है। भारतीय विदेश नीति गुट निरपेक्षता पर आधारित है, तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, पड़ोसी देशों के प्रति भारत की विदेश नीति आधारित है। तो भारत की जो विदेश नीति है पड़ोसी देशों के प्रति कैसी है भैया? तो वो एक प्रकार से गुलराज सिद्धांत पर काम करती है। Option number D correct answer होगा। अगला क्वेश्चन से पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो थे ये पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक थे। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में कई बार आया हुआ है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आ चुका है, मोरारजी देसाई सरकार ने अगली गुट निरपेक्षता का नारा दिया था कब? 1977 में दिया था। 1977 ईस्वी में मोरारजी देसाई के द्वारा अगली गुट निरपेक्षता का नारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में किस देश का जन्म हुआ था? तो जब भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था 1971 में, उसके द्वारा बांग्लादेश जो कि एक प्रकार से पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, वो एक प्रकार से बांग्लादेश के नाम से सबके समक्ष आता है। क्लियर, ध्यान रखेंगे। एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, अगर मान लेते हैं आपको जो ये आप पढ़ रहे हैं जिस ये क्वेश्चन आंसर, इसकी पीडीएफ आप अगर आपको लेनी है, ये क्वेश्चन आंसर की श्रृंखला जो प्राप्त हो रही है इसका पीडीएफ या फिर और भी सभी सब्जेक्ट के कोर्स आपको लेने हैं, political science का कोर्स लेना है, इसका लगभग चैप्टर वाइज क्लासेस बहुत सारी हो चुकी हैं, ठीक है, model paper, mahasangram revision class ये सब हो चुकी हैं, तो इसका अगर आपको कोर्स लेना है, बाकी political science का ही नहीं, जितने भी सब्जेक्ट आपके 3rd semester में हैं, को करिकुलर को भी एक प्रकार से इंक्लूड कर लें आप, तो उन सभी का कोर्स एक प्रकार से मात्र हंड्रेड रुपीज़ में आपके लिए व्यवस्था करी गई है, तो मात्र सौ रुपये में आपके लिए व्यवस्था कर दी गई है। तो आप एक प्रकार से अगर कोर्स लेना चाहते हैं जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव के पीडीएफ, लिखित के पीडीएफ, mahasangram revision class के पीडीएफ, चैप्टर वाइज पीडीएफ और ये सब चीज़ें मिलती रहेंगी और वीडियो लेक्चर मिलेंगे, लाइव क्लासेस मिलेंगी, डाउट आपके जो होंगे वो भी क्लियर होते रहेंगे।
आपको करना क्या है, आपको इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसी पर आपको एसएमएस कर देना है और आपको ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको अपना नाम इसी नंबर पर व्हाट्सअप करना है, अपना नाम, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम, ठीक है, और आपका क्या क्या सब्जेक्ट है, आप अपना सब्जेक्ट नेम भी यहाँ पर लिखेंगे, अपना नाम, यूनिवर्सिटी का नाम, सब्जेक्ट नेम लिख करके आप भेज दीजिएगा, आपको एक प्रकार से ग्रुप से ऐड करवा दिया जाएगा। तो अभी ग्रुप से जुड़ने के लिए आप फटाफट से एसएमएस कर दीजिए कि गुरुजी हमको ग्रुप से जुड़ना है। उसमें क्या होगा कि जितने भी objective model paper और ऑब्जेक्टिव के जो क्वेश्चन पेपर विभिन्न विश्वविद्यालय में होंगे जो सॉल्व करवाए जाएंगे, उन सभी के पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो पीडीएफ आपको लेने के लिए एक प्रकार से आप जो है फटाफट से एसएमएस करके और पीडीएफ ले सकते हैं। आपको जैसे एसएमएस करेंगे तुरंत आपके पास एक स्कैनर सेंड किया जाएगा, उस स्कैनर पर आपको मात्र सौ रुपये सेंड करके उसका स्क्रीनशॉट आपको पास हमारे पास सेंड कर देना होगा। उसके बाद में आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा और जितनी भी क्लासेस अभी तक हो चुकी है उनकी पीडीएफ आपको पर्सनली सेंड कर दी जाएगी और बाद में जो भी क्लास होती रहेगी वो आपको ग्रुप में मिलती रहेगी। काफ़ी सारे बच्चों ने ग्रुप ज्वाइन कर लिया है, तो आप भी फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए, फटाफट से एसएमएस करें और जुड़ जाएँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है भैया, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न आ चुका है महोदय, प्रश्न है भारत पर अमेरिकी प्रतिबंध लगाए गए, भारत पर अमेरिकी प्रतिबंध कब लगाए गए थे? उन्नीस सौ अट्ठानवे में लगाए गए थे। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आ चुका है, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अच्छा, एक बात और ध्यान रखेंगे, इस वीडियो को एक बार ऐसे देख लीजिएगा, फिर उसके बाद में जब आपको पीडीएफ मिलेगा फिर एक बार वीडियो को आपको देख करके प्रश्न को मिला करके फिर उसको अपनी कॉपी में लिख लेना होगा कि इस वीडियो का एक प्रकार से ये उत्तर होगा। आंसर भी आपको मिलाना है। आंसर मिलाने के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ चूँकि आंसर मैंने टिक नहीं लगाया, किस लिए टिक नहीं लगाया, ताकि एक प्रकार से आप पहले क्वेश्चंस एक बार वीडियो को देखो, फिर उसके बाद में जो आपसे हल हो जाएगा तो एक प्रैक्टिस सेट भी आपका यही model paper की पीडीएफ एक प्रैक्टिस सेट भी बन जाएगी, तो आप उसको हल करेंगे। नहीं हल कर पाइए तो फिर से वीडियो देखिएगा, वीडियो में सारे उत्तर मैं बता ही रहा हूँ, ठीक है। चले, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी। अगला क्वेश्चन आ चुका है, राजनीतिक प्रक्रिया संबंधित है, फटाफट से आप बताएंगे राजनीतिक प्रक्रिया संबंधित है किससे? राजनीतिक प्रक्रिया चुनाव प्रक्रिया से रिलेटेड है, हित समूहों से भी रिलेटेड है और राजनीतिक दल से यानी पॉलिटिकल पार्टी से भी रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, उपरोक्त सभी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, राजनीतिक व्यवस्था है, राजनीतिक व्यवस्था संक्षिप्त भी होती है और व्यापक भी होती है, दोनों तरीके की होती है। ये 2023 में ये प्रश्न खूब दबा के पूछे गए हैं। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय और Maharaja Suheldev university, Raja Mahendra Pratap Singh state university, doctor Bhimrao Ambedkar Agra university, ठीक है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी, इन सभी में प्रश्न पूछे गए हैं। चूँकि अब पैटर्न थोड़ा सा चेंज हुआ, बाकी ऐसे ही था। आमंड और पाबेल के वर्गीकरण में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं है, बताएं।
आमेंड और पावेल के वर्गीकरण में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं है? तो सुरक्षात्मक समूह नहीं सम्मिलित है। बाकी आमंड और पवेल ने जो वर्गीकरण किया है, ठीक है, उसमें संस्थानात्मक दबाव समूह, सामुदायिक दबाव समूह और असामुदायिक दबाव समूह, एक प्रकार दबाव समूह को तीन भागों में इन्होंने बांटा है, उसमें तीन शामिल हैं, सुरक्षात्मक समूह नहीं शामिल है। आगे क्वेश्चन देखेंगे, दबाव समूह अपने हितों की पूर्ति के लिए कौन सा साधन अपनाते हैं? दबाव समूह अपने हितों की पूर्ति के लिए संवैधानिक साधन और गैर संवैधानिक दोनों साधनों को आ, मौके पड़ने पर आजमाते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी लगा देंगे, ए और बी दोनों करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, मतदान व्यवहार किसका रूप है? बताइए, मतदान व्यवहार किसका रूप है? सामाजिक व्यवहार का रूप है क्या? मतदान व्यवहार किसका रूप है भैया? सामाजिक व्यवहार का, सोशल बिहेवियर का रूप है मतदान व्यवहार, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। मतदान व्यवहार मतलब कि क्या होता है? वोट डालने से रिलेटेड अधिकार या व्यवहार। अगला क्वेश्चन है, विषय जिसमें चुनाव की प्रक्रिया का अध्ययन किया जाता है उस विषय को क्या कहते हैं? तो ऐसा विषय जिसमें चुनाव की प्रक्रिया का, चुनाव के प्रोसेस का अध्ययन किया जाता है उसको सोफोलॉजी कहते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में खूब पूछा गया है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, मतदान व्यवहार के निर्धारक तत्व हैं। मतदान व्यवहार में एक प्रकार से वर्ग, जाति और धर्म, ये सब निर्धारक तत्व होते हैं मतदान व्यवहार में। यानी एक प्रकार से मतदान का व्यवहार कैसा होगा ये जाति, धर्म और वर्ग पर डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन, भारत में चुनावी प्रक्रिया के अध्ययन का सर्वप्रथम प्रारंभ किसने किया? तो भारत में चुनावी प्रक्रिया के अध्ययन का सर्वप्रथम प्रयोग जो किया था योगेंद्र यादव ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखें किसने किया था? योगेंद्र यादव ने किया था। ये बात आप ध्यान रखें, किसने किया था भैया? योगेंद्र यादव ने किया था। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Yogendra Yadav is right answer. आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। दो बार वीडियो आप देखेंगे आपके दिमाग में वैसे सारे क्वेश्चंस घूमे घूमने लगेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से चुनाव संबंधित है? तो भारतीय संविधान में एक प्रकार से अगर बात की जाए तो अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस तक एक प्रकार से चुनाव से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन आ चुका है भैया, वयस्क मताधिकार व्यवस्था जो है संविधान के किस अनुच्छेद में प्रति प्रति मतलब कि प्राविधानित है, बताएँ। तो वयस्क मताधिकार की व्यवस्था संविधान में किस अनुच्छेद में की गई है? अनुच्छेद 326 में की गई है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ चुका है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी प्रकार से इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लगातार देता रहता हूँ। प्रश्न निम्नलिखित में से क्या राज्य का ऐच्छिक कार्य नहीं है? राज्य का ऐच्छिक कार्य स्वास्थ्य सेवाओं का प्रबंधन करना, शिक्षा का प्रबंधन करना और सामाजिक कल्याण करना, ये राज्य के ऐच्छिक कार्य में शामिल हैं तीनों, जबकि विधि और व्यवस्था की स्थापना करना ये ऐच्छिक कार्य नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये राज्य की इच्छा पर डिपेंड नहीं करते, संविधान के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें होती हैं।
अगला क्वेश्चन है, राज्य का अनिवार्य कार्य क्या है? राज्य का अनिवार्य कार्य होता है बाह्य आक्रमण से रक्षा करना। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण है अथवा राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है इनमें से? तो राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व होता है संप्रभुता। वैसे राज्य के एक प्रकार से ये सभी तत्व होते हैं, सरकार, निश्चित भूभाग, जनसंख्या और संप्रभुता, ये चारों मिलकर के किसी राज्य का या किसी देश का निर्माण करते हैं। किसी देश की संप्रभुता जो है उसकी सबसे बड़ी एक प्रकार से विशेषता होती है। संप्रभुता मतलब होता है कि वह राज्य अपने मामले आंतरिक और बाहरी दोनों मामले के निर्णय में एक प्रकार से किसी दूसरे देश से पूछना नहीं पड़ता, उसको खुद ही लेता है, ठीक है। वो वो राज्य एक सॉवरेन होता है, वो राज्य आपका संप्रभु होता है। तो भारत एक संप्रभु कंट्री है, यानी मोदी जी को कोई निर्णय लेना होता है तो अमेरिका से और ब्रिटेन से पूछने नहीं जाते हैं, वो अपना निर्णय ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन से कर्तव्य राज्य के लिए बाध्यकारी होते हैं? तो राज्य के लिए बाध्यकारी होते हैं वैधानिक कर्तव्य। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। बाकी सामाजिक कर्तव्य, नैतिक कर्तव्य और राजनीतिक कर्तव्य ये सब करते हैं। अगला क्वेश्चन होता है, निम्नलिखित में से राज्य है, राज्य इनमें से कौन सा है? देखें इनमें से राज्य कौन सा है, निम्नलिखित में से राज्य हैं। अब राज्य में इसमें देखेंगे मिजोरम, म्यांमार, मध्य प्रदेश, संयुक्त राज्य, संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र संघ एक राज्य नहीं है, ठीक है। मिजोरम भी एक, मतलब मिजोरम मतलब कि ये एक प्रकार से एक संस्था है। मध्य प्रदेश एक स्टेट है, मिजोरम भी एक स्टेट है और म्यांमार यहाँ पर एक राज्य होगा। क्यों म्यांमार एक राज्य होगा? इसका कारण ये है कि जब भी आप political science में राज्य शब्द का प्रयोग देखें तो राज्य का मतलब उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और ये मिजोरम, त्रिपुरा और अरुणाचल प्रदेश से नहीं होता है। राज्य का मतलब वहाँ पर किससे होता है? देश से होता है, कंट्री से होता है। तो यहाँ पर राज्य का तात्पर्य किससे है? कंट्री से, यानी म्यांमार एक देश है इनमें से। बाकी मिजोरम और मध्य प्रदेश ये भारत के राज्य हैं, भारत के स्टेट हैं, ठीक है, भारत की कंट्री नहीं। तो ये एक प्रकार से, और संयुक्त राष्ट्र संघ एक संस्था है। क्लियर? तो आपकी क्लियर हुआ कि म्यांमार क्यों है, बिल्कुल option number D correct answer होगा इसका। अगला क्वेश्चन है, पुलिस शब्द का अर्थ क्या है? पुलिस शब्द का मतलब होता है नगर राज्य। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा और इसी पुलिस से बना है political science. अगला क्वेश्चन है, किस विचारक के अनुसार नागरिक वह है जो राज्य के कार्यों में भाग लेता है? बताएँ किस विचारक ने कहा कि नागरिक वह है जो राज्यों के कार्यों में भाग लेता है? तो अरस्तु ने कहा था कि नागरिक वही है जो राज्य के कार्यों में भाग लेता है। राज्य का, राज्य के नागरिकता संबंधी विचारों में अरस्तु के बातें लिखी गई हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आधार पर नागरिकता नहीं प्राप्त होती है? बताएँ निम्नलिखित में से किस आधार पर नागरिकता नहीं प्राप्त होती है? तो विवाह के द्वारा नागरिकता मिलती है, जन्म के द्वारा भी, वंश के द्वारा भी, व्यवसाय के द्वारा नागरिकता नहीं दी जाती। Option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से कर्तव्य राज्य के लिए बाध्यकारी होते हैं? तो राज्य के लिए बाध्यकारी कर्तव्य में वैधानिक कर्तव्य राज्य के लिए बाध्यकारी होते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, नागरिकता राजनीतिक बंधन का सूत्र है और इसकी प्रकृति यानी नेचर पर, मतलब कि इसकी प्रकृति पर निर्भर करता है, ठीक है।
कि कितना मजबूत है ये, ये किसने कहा है? तो नागरिकता के बारे में कहा कि राजनीतिक बंधन का सूत्र होता है नागरिकता, और नागरिकता की प्रकृति पर मतलब कि ये राजनीतिक बंधन की प्रकृति पर डिपेंड करता है कि वह कितना मजबूत है। ये किसने कहा? तो जे एस वार मतलब जे एस बार बेलर ने कहा। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। इकहरी नागरिकता कहाँ पर पाई जाती है? तो इकहरी नागरिकता भारत में आपको दिखेगी। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लगातार आपके लिए लाता रहता हूँ, ठीक है। चले अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका भैया। प्रश्न है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना एम एन राय ने की थी, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, मानवेंद्र नाथ राय इनका पूरा नाम है। अगला क्वेश्चन है, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? तो लखनऊ समझौता 1916 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, गदर पार्टी की स्थापना किसने और कब की थी? लाला हरदयाल ने 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की थी। ये सब पॉइंट ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से नोट करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के शासक के समर्थन में शुरू हुआ था? तो भारत में खिलाफत आंदोलन जो है वो तुर्की के समर्थन में शुरू किया गया था 1920 में। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन के साथ खिलाफत आंदोलन को भी एक प्रकार चला दिया था, क्योंकि भारतीय मुसलमानों को एक प्रकार से एक करने के लिए खिलाफत आंदोलन चलाया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, श्रमिक विवाद अधिनियम कब मनाया गया? श्रमिक विवाद अधिनियम जो मनाया गया उन्नीस सौ उनतीस में मनाया गया। श्रमिक विवाद अधिनियम कब बनाया गया? उन्नीस सौ उनतीस में। अगला क्वेश्चन है, खलीफा पद की समाप्ति तुर्की ने कब संपन्न की? तो खलीफा पद की समाप्ति जो है तुर्की ने कब संपन्न की भैया? 1924 में संपन्न की। ऑप्शन नंबर इसके मतलब कि ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्वाधीनता समिति 1914 की स्थापना कहाँ की गई थी? तो भारतीय स्वाधीनता समिति 1914 की स्थापना जर्मनी में करी गई थी। कब करी गई थी? तो 1914 में ही करी गई थी, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, ताना बाना आंदोलन किस आदिवासियों में हुआ था? तो ताना भगत, सॉरी ताना भगत आंदोलन, ताना भगत आंदोलन जो हुआ था ये उरांव जनजाति के द्वारा किया गया था। उरांव जनजाति एक प्रकार से पाई जाती है आपकी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी किस वर्ष भारत लौट करके आए थे? 1915 में गांधी जी भारत में आ गए थे साउथ अफ्रीका से। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण मतलब गांधी इरविन समझौता दिल्ली पैक्ट किस वर्ष हुआ था? बताएं। गांधी इरविन समझौता जो है वो किस वर्ष हुआ था भैया? 1931 में गांधी इरविन समझौता हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, 1905 में बंगाल का विभाजन किसने किया था? 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल का विभाजन किया गया था पश्चिमी बंगाल और पूर्वी बंगाल के नाम से। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? तो गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था भैया? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन आ चुका है, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति जो होती है उसके अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष जो थे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे बहुत बार पूछा गया है, आर्स एक्ट किसने लागू किया था? तो लिंटन ने लागू किया था, ठीक है। किस कौन सा एक्ट? आर्स एक्ट, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लगातार आपके लिए लाता रहता हूँ, ठीक है। सभी दोस्तों से निवेदन यही कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है महोदय, प्रश्न क्या आ चुका है? संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य देश हैं जिन्हें वीटो अधिकार मिला है? तो पांच देश ऐसे हैं जिनको वीटो अधिकार मिला है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भैया। अगला क्वेश्चन है, म्यांमार में किस तरह की सरकार थी? म्यांमार में किस तरह की सरकार थी? तो म्यांमार में सेना का शासन हुआ करता था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। फिर सेना का शासन बीच में हुआ है अभी। अगला क्वेश्चन है, सैनिक शासन अथवा राजतंत्र किस प्रकार के शासन है? तो सैनिक शासन अथवा राजतंत्र जो है ये अलोकतांत्रिक शासन में आते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है किस पर? लोकतंत्र की सफलता जो होती है नागरिकों की एक प्रकार से विवेकपूर्ण सहभागिता पर डिपेंड करती है कि लोकतंत्र सफल होगा कि नहीं सफल होगा। यानी अगर विवेकपूर्ण तरीके से सहभागिता जनता करेगी तो लोकतंत्र सफल होगा, अगर नहीं करेगी तो असफल होगा। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए किया गया शासन है, ये कथन किसका है? most important प्रश्न परीक्षा में हमेशा पूछा गया, लगातार प्रश्न पूछा गया दो तीन वर्षों में। अब्राहम लिंकन जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति थे, इन्होंने कहा था कि लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए किया गया शासन होता है। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कदम लोकतांत्रिक सुधार का सूचक है? बताएं, निम्नलिखित में से कौन सा कदम लोकतांत्रिक सुधार का सूचक है? तो पंचायती राज व्यवस्था जो है ये लोकतांत्रिक सुधार का सूचक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उपकरण नहीं है? बताएं, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उपकरण कौन सा नहीं है? देखिए, उपक्रम और आरंभक ये है, जनमत संग्रह भी है, लोक निर्णय भी है, ठीक है। सार्वभौम वयस्क मताधिकार ये लोकतंत्र का मतलब प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उपकरण नहीं है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में सार्वभौम वयस्क मताधिकार एक प्रकार से नहीं हो पाता। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने लोकतंत्र को जीवन शैली के रूप में संबोधित किया? तो लोकतंत्र को जीवन शैली के रूप में संबोधित किया है टीबी स्मिथ महोदय ने। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आ चुका है, निम्नलिखित में से किसने प्रत्यक्ष लोकतंत्र की अवधारणा जो है दी है? बताएं, निम्नलिखित में से किसने प्रत्यक्ष लोकतंत्र की अवधारणा दी है भैया? तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र की अवधारणा बी आर अंबेडकर ने दी है। किसने दी है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दी दी है। Option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न, डेमोक्रेसी थियरी नामक डेमोक्रेसी थियरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो उसके लेखक हैं सार्टोरी महोदय। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालांकि जेपी नारायण भी एक प्रकार से प्रत्यक्ष लोकतंत्र की अवधारणा को देने के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। जेपी नारायण, बी आर अंबेडकर, ये सब एक प्रकार से प्रत्यक्ष लोकतंत्र की बात करते हैं। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, किसकी मान्यता है कि प्रजातंत्र में बहुमत की निरंकुशता होती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 2000 एक प्रकार से कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। किसकी प्रजातंत्र में बहुमत की निरंकुशता होती किसने कहा था? ये टॉमस पेन का कथन है। Option number C correct answer होगा। ध्यान रखेंगे इन सभी प्रश्नों के बारे में, परीक्षा में प्रश्न आता रहता है, ठीक है। चलें आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आ चुका है। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र सामान्यतः संबंधित है। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र जो होता है वो स्विट्जरलैंड में आपको दिखेगा। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र में क्या होता है, जनता चूंकि ऐसे देशों में जो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र होता है या, या जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी होती है, छोटे देशों के लिए सफल मानी जाती है। और मात्र एक दे, ऐसा देश है स्विट्जरलैंड जहाँ पर ये एक प्रकार से है। चूँकि भारत जैसे बड़े देशों में प्रत्यक्ष प्रजातंत्र की बात ही नहीं कर सकते आप। अगला प्रश्न है, प्रजातंत्र में अंतिम सत्ता समाहित रहती किसके हाथ में? तो बिल्कुल भाई जनता के हाथ में। ये प्रश्न खूब पूछा गया दबा करके, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्यान रखेंगे। तो प्रजातंत्र या लोकतंत्र या डेमोक्रेसी की जो अंतिम सत्ता होती है वो जनता के हाथों में निहित होती है। अगला क्वेश्चन है, प्रजातंत्र का बहुलवादी सिद्धांत किसने दिया? ठीक है, तो प्रजातंत्र का बहुलवादी सिद्धांत दिया है सार्टोरी महोदय ने। ये बात आप ध्यान रखिए, किसने दिया है? सार्टोरी महोदय ने। Option number B correct answer हो जाएगा। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष मतलब प्रजातंत्र शासन है, प्रजातंत्र शासन है किसका? जनता का शासन है। कई बार परीक्षा में प्रश्न आया हुआ है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा प्रजातंत्र को जनता का, जनता के द्वारा, जनता के लिए किया गया शासन के रूप में परिभाषित किया? तो अब्राहम लिंकन ने। लगातार मतलब पिछले आप देखिए 2017 से लेकर के अभी तक ये प्रश्न पूछा गया खूब दबा करके, 2020, 2017, 2018, 19, 20, 21 लगातार प्रश्न परीक्षा में आया, ठीक है। 22, 23, 24 में भी प्रश्न पूछा गया। दल विहीन लोकतंत्र की अवधारणा किसने दी? अब आप सोच रहे हैं कि अभी सेमेस्टर परीक्षा भी जल्दी में लागू हुई है और परीक्षा में प्रश्न ऐसे पूछे जा रहे हैं पहले से ही। देखिए पहले के सिलेबस में भी शामिल थे, इस वजह से बता रहा हूँ। दल विहीन लोकतंत्र की अवधारणा किसने प्रस्तुत की है? दल विहीन लोकतंत्र की बात कौन करते हैं? जेपी नारायण करते हैं, जयप्रकाश नारायण करते हैं। कौन करते हैं भैया? जयप्रकाश नारायण करते हैं। ओके, ये बात आप ध्यान रखिए, कौन करते हैं? जयप्रकाश नारायण। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, अनिच्छुक प्रजातंत्रवादी किसे कहा गया है? अनिच्छुक प्रजातंत्रवादी ये जे एस मिल को कहा जाता है, जॉन स्टुअर्ट मिल को। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। जेम्स मिल के पुत्र थे ये, ठीक है। उपभोक्तावाद के जनक माने जाते हैं, उपभोक्तावाद के प्रणेता माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र में बहुमत की तानाशाही की अवधारणा किसने अग्रसारित की या किसने दी? लोकतंत्र में बहुमत की तानाशाही की अवधारणा जो दी है वो डी टॉकविले ने दी है। ये प्रश्न कई बार परीक्षा में आया हुआ, याद कर लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन आ चुका है, यह किसने कहा कि लोकतंत्र वह शासन है जिसमें प्रत्येक के पास एक अवसर होता है और उसे वह ज्ञात होता है या विदित होता है कि यह उसके पास है, यह अवसर उसके पास है। ये लॉबेल महोदय ने कहा था। ये बढ़िया क्वेश्चन है परीक्षा की दृष्टि से, लॉबेल महोदय ने कहा था। क्लियर? आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लोकतंत्र का समर्थक है? लोकतंत्र के समर्थक कौन है भैया इनमें से? लॉर्ड ब्राइस लोकतंत्र के बड़े जबरे समर्थक हैं। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अच्छा, लोकतंत्र के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा क्या होती है? अशिक्षा जो होती है, लोकतंत्र के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा अशिक्षा होती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़िए और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। वीडियो को सभी दोस्त शेयर कर दीजिएगा और लाइक करते रहिएगा, सभी दोस्तों के साथ शेयर करते रहिएगा। और चैनल पर अगर नए आए हैं आपकी बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, चूँकि इसी प्रकार से आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लगातार आपके लिए लाता रहूँगा। ठीक है, चले जानने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भाई। चले प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भाई, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है महोदय, प्रश्न है संविधान का, प्रश्न है संविधान उस पद्धति का प्रतीक होता है जो किसी राज्य के द्वारा अपनाई, मतलब अपने लिए अपनाई जाती है। तो संविधान उस पद्धति का प्रतीक है जो किसी राज्य के द्वारा अपने लिए अपनाई जाती है। ये किसने कहा था? ये कथन किसका है? जेलेनेक महोदय ने कहा था। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आ चुका है भैया, सभी लोग देखेंगे। प्रश्न है विकसित संविधान में निम्नलिखित में से किसका मुख्य योगदान होता है? तो विकसित संविधान में किसका योगदान होता है भैया? प्रथाओं का योगदान बहुत ज़्यादा होता है। जो विकसित संविधान होते हैं उनमें प्रथाओं का बहुत बड़ा योगदान होता है। अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड में कोई संविधान नहीं है, किसने कहा? इंग्लैंड में कोई संविधान नहीं है, इसको कहा था टोकिया बेली टॉमस पेन ने। ठीक है, आ, किसने कहा था? टोकिया बेली टॉमस पेन ने क्या कहा था? इन दोनों ने एक, एक प्रकार से क्या, टोकिया बेली और टॉमस पेन ने क्या कहा था कि इंग्लैंड में कोई संविधान नहीं है। ठीक है, चूंकि इंग्लैंड का संविधान जो है कोई बनाया नहीं गया है, ये एक प्रकार से इंग्लैंड का संविधान अपने आप एक प्रकार से परंपराओं के माध्यम से एक प्रकार से धीरे धीरे बनता गया है। और इंग्लैंड का संविधान लिखित संविधान नहीं है, अलिखित संविधान है, वहाँ का संविधान लिखा नहीं गया है। दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान अपने भारत का संविधान ही है। अगला प्रश्न, लिखित संविधान का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण। लिखित संविधान का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण होए अमेरिका का संविधान। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, लचीले संविधान का दोष क्या होता है? लचीला संविधान में क्या होता है? परिवर्तन बहुत जल्दी हो जाता है। लचीला संविधान एक प्रकार से में परिवर्तन बहुत जल्दी हो जाता है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया जटिल नहीं होती है। अच्छा, भारतीय संविधान एक प्रकार से जटिल जटिल भी है और एक प्रकार से लचीला भी है, चूँकि भारतीय संविधान में परिवर्तन बहुत जल्दी भी हो जाता है और किसी कोई कोई परिवर्तन बहुत लंबा प्रोसेस भी खींच लेता है।
अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार संविधान में क्रांति की संभावना अधिक होती है? बताएं, किस प्रकार के संविधान में क्रांति की संभावना अधिक होती है? तो कठोर संविधान में क्रांतियां अधिक होती है, क्योंकि क्रांतियां इसलिए होती है क्योंकि संविधान बदलेगा नहीं, वैसा ही बना रहेगा। ऐसे में जनता एक प्रकार से किसी नियम से अगर ग्रसित है, जनता किसी नियम को नहीं चाहती है, तो संविधान में परिवर्तन करने के लिए बहुत माथापच्ची करनी पड़ेगी। ऐसे में लचीले संविधान की उपयोगिता बहुत जानी जाती है कि एक प्रकार जनता को कोई चेंजमेंट करना है तो तुरंत चेंज हो गई। जैसे भारतीय संविधान लचीला इसलिए है क्योंकि लगभग सौ से अधिक बार इसमें संशोधन हो चुके हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान है, बताएं भैया भारतीय संविधान कैसा है? बताएं भारतीय संविधान है, भारतीय संविधान कैसा है? लिखित संविधान है, दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। अगला प्रश्न है, भारत में दलीय व्यवस्था किस प्रकार की है? तो भारत में बहुदलीय प्रणाली है। भारत में आप देखते हैं भाजपा, कांग्रेस और ऐसे तमाम प्रकार के जो है पार्टियां आपको मिल जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, किस देश में महिलाओं की भागीदारी बहुत ज़्यादा नहीं है? बताएं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सब लगातार परीक्षा में आए हुए प्रश्न है। किस देश में महिलाओं की भागीदारी बहुत ज़्यादा नहीं है? तो भारत में महिलाओं की भागीदारी बहुत ज़्यादा नहीं है। ठीक है, आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। राज्य विधानसभाओं में महिलाओं का प्रतिनिधित्व निम्न में से, मतलब इन, इनमें एक प्रकार से इनमें से सबसे ज़्यादा जो है नहीं है, बाकी और राज्य इसमें भारत, भारत में बहुत अच्छा महिलाओं को एक प्रकार से मिला है सम्मान, लेकिन इन लो इन देशों के बीच में अगर देखें स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड के बीच में, तो भारत में इनमें से कम है। राज्य विधानसभाओं में महिलाओं का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व निम्न में से है। तो राज्य विधानसभाओं में महिलाओं का प्रतिनिधित्व जो है zero point zero five percent है। अगला प्रश्न है, भारत मतलब भारतीय समाज माना जाता है, तो भारतीय समाज एक पितृ प्रधान समाज माना जाता है। भारत में हमेशा पिता का ही शासन रहा है। आप देखेंगे अधिकतर समाजों में भारत में तो एक प्रकार से घर में आपके पापा प्रधान होंगे, पापा मुखिया होंगे, आपके घर के मम्मी नहीं होंगी प्रधान। ठीक है, या मतलब कि घर घर का कौन चलाता है कार्यभार या मालिक कौन होता है घर का, तो पापा ही होते हैं ना, पिताजी आपके। तो पितृ समाज है, पितृ प्रधान समाज है। लैंगिक विभाजन से क्या अभिप्राय है? लैंगिक विभाजन से क्या अभिप्राय है भैया? लैंगिक विभाजन से अभिप्राय है पुरुषों और महिलाओं के बीच में विभाजन। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न आपसे करा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना कब करी थी, बताएं। तो जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना 1928 में करी थी, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा 1928। अली मुदालियर ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? अली मुदालियर मुदालियर ने मोपला मोपला विद्रोह मोपला विद्रोह का क्या किया था, नेतृत्व किया था किसने? अली मुदालियर ने। क्लियर। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन आ चुका है, निम्नलिखित में से किसका नाम बादशाह खान या सीमांत गांधी था? बादशाह खान या सीमांत गांधी उपाधि किसकी थी? तो खान अब्दुल गफ्फार खान की। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आ चुका है भैया, 1911 ईस्वी में बंगाल विभाजन किसने वापस किया था या वापस लिया? तो लॉर्ड हार्डिंग नाम के एक वायसराय थे, इन्होंने एक प्रकार से 1911 में जब जो है उनको आना था, क्या नाम है, आ, प्रिंस ऑफ वेल्स को, ठीक है, तब उसी दौरान एक प्रकार से वापस लिया गया था बंगाल का विभाजन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविंद्रनाथ ठाकुर जी ने दी थी। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, चौरी चौरा कांड। प्रश्न बहुत ही ज़बरदस्त है भाई। देखिए, चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी किस आंदोलन को बंद कर दिए थे? तो चौरी चौरा आंदोलन जो हुआ था ये गोरखपुर में हुआ था, ठीक है। चौरी चौरा स्थान आज भी गोरखपुर में है। तो वहीं पर एक थाना था, वहाँ पर एक प्रकार से थाने में आग लगा दी गई थी, ठीक है। इस वजह से गांधी जी ने एक प्रकार से हिंसात्मक आंदोलन के विरुद्ध एक प्रकार से रहे हैं, अहिंसा के समर्थक रहे गांधी जी। तो गांधी जी ने कहा जब आप लोग हिंसा कर ही दिए हो तो अब एक प्रकार से आंदोलन का क्या मतलब है, और हिंसा अगर आप लोगों ने की है तो अंग्रेज लोग इसका बदला जरूर लेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, गांधी जी ने आंदोलन अपना वापस ले लिया, वो आंदोलन था असहयोग आंदोलन। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के उपरांत किसका गठन किया गया था? जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद में टेहर समिति का गठन किया गया था। किस समिति का भैया? टेहर समिति बनाई गई थी। किसके बाद में? जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद में टेहर समिति का निर्माण किया गया। अगला प्रश्न, फॉरवर्ड ब्लॉक के संस्थापक कौन थे? फॉरवर्ड ब्लॉक के संस्थापक थे नेताजी सुभाष चंद्र बोस। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आ चुका है, किसने उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना करी थी? बताएं। तो 1920 में ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना एम एन राय ने करी थी। किसने? मानवेंद्र नाथ राय ने करी थी। ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, 2010 के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक के अनुसार उच्चतम स्कोर वाला देश कौन सा है? 2010 में 2010 के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक आया था, उसमें भ्रष्टाचार में उच्चतम स्कोर जो आया था वो फियरलैंड मतलब फिनलैंड का आया था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भ्रष्टाचार के मुख्य स्रोत हैं। भ्रष्टाचार का मुख्य स्रोत है नमूनाकरण, पश्चिमीकरण और चैनल प्रभाव। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर का परीक्षा में कई बार प्रश्न पूछा गया है। एक बात ध्यान रखेंगे, अगर मान लेते हैं आपको कोर्स लेना है बी ए 3rd semester का, ठीक है, तो आप एक प्रकार सारे सब्जेक्ट का कोर्स, आपके सभी सब्जेक्ट का कोर्स, जो भी सब्जेक्ट आपका है, साथ ही साथ आपका जो ये political science का ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव टाइप की और लिखित टाइप की दोनों तरीकों के लिए कोर्स लॉन्च कर दिया गया है। आप दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय से हैं, या महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से हैं, या राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी से हैं, माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी से हैं, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी कपिलवस्तु से हैं, राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय से हैं, या एक प्रकार से वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय, या जननायक चंद्रशेखर बलिया विश्वविद्यालय, चौधरी चरण सिंह मेरठ विश्वविद्यालय, कानपुर यूनिवर्सिटी छत्रपति साहू जी महाराज। इसके अलावा आप जो है आ, क्या नाम है, डॉक्टर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी आगरा, उससे हैं, या फिर एक प्रकार से आप जो है और कई विश्वविद्यालय जिनका नाम मैं नहीं ले पर माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी, महाराजा सुहेलदेव यूनिवर्सिटी, ठीक है, आजमगढ़ यूनिवर्सिटी जो है वो, तो इन सभी के एक प्रकार से जो है उन सभी के सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं पढ़ाता हूँ। तो सभी का सिलेबस वही है जो मैं पढ़ा रहा हूँ। तो आप अगर इन इन विश्वविद्यालय में पढ़ते हैं या इससे बाहर भी कहीं पढ़ते हैं तो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। बिहार, राजस्थान, उत्तराखंड, इन सभी में भी एक प्रकार से सिलेबस लगभग यही होता है। तो आप एक प्रकार से political process in India आपको पढ़ना होता है बीए के 3rd semester में। तो इसका अगर कोर्स आपको लेना है, सभी सब्जेक्ट का कोर्स मात्र और मात्र हंड्रेड रुपीज़ में लॉन्च कर दिया गया है। तो आपको करना क्या है, इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर एसएमएस करके आपको कोर्स में ज्वाइन हो जाना है। आप एक प्रकार से व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर दिए जाएंगे और आपको वहां पर लाइव क्लासेस मिलेंगी, ठीक है, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे हर एक सब्जेक्ट के। जैसे अभी आपने जो क्लास देखी, इस क्लास की पीडीएफ जो होगी, जो भी ऑब्जेक्टिव की पीडीएफ है, ये आपको एक प्रकार से उसी ग्रुप में मिलेगी। मात्र हंड्रेड रुपीज़ खर्च करके आप हर एक सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव टाइप के पीडीएफ नोट्स, खास करके model paper के, mahasangram वीडियो के और रिवीजन क्लास के, मैराथन क्लास के, दो दो घंटे की क्लास होगी, पाँच पाँच सौ क्वेश्चंस मैं रखूँगा ऑब्जेक्टिव, उनकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी वहाँ पर। और विभिन्न विश्वविद्यालय के जो क्वेश्चन पेपर होंगे वो भी एक प्रकार से यहाँ पर आपको उसके भी पीडीएफ नोट्स मिलेंगे और उसको सॉल्व भी करवाया जाएगा। तो इससे क्या होगा, आपका बेनिफिट्स होगा, आप एक प्रकार से अपनी परीक्षा में बेहतर कर पाएंगे और हंड्रेड टू हंड्रेड नंबर आप लाने में सक्षम हो पाएंगे। अगर अब की बार आपने एक प्रकार से ऑब्जेक्टिव पेपर हो रहे हैं, आपने कोर्स ले लिया तो एकदम से छाप करके आओगे, आपसे बेहतर कोई नहीं कर पाएगा, ये बात ध्यान रखेंगे। बस जैसा मैं निर्देश दूं उसी अकॉर्डिंग आपको चलना है, ठीक है। आपको सारी चीज़ें व्यवस्थित करके उसमें दी जाएंगी। आप एसएमएस करें इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ और मात्र सौ रुपये में एक प्रकार से अपने कोर्स को ज्वाइन कर लें, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको अपना नाम बता देना है व्हाट्सएप पे एसएमएस करके, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम और आपका क्या क्या सब्जेक्ट है आप उसको बता दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में आपको ऐड कर दिया जाएगा। इसके अलावा आपको human values and environmental studies जो कि आपका को करिकुलर कोर्स में शामिल है, उसकी भी तैयारी इसी सौ रुपये में करवा दी जाएगी, ठीक है। और भी आपके जो भी सब्जेक्ट होंगे सभी की तैयारी करवा दी जाएगी, यानी कोई भी सब्जेक्ट आपका हो सभी की तैयारी आपके चैनल पर करवाई जाएगी, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग कोर्स में ज्वाइन होने के लिए एसएमएस करें इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ पर। क्लियर, धन्यवाद। तो इस तरीके से आप लोगों ने लगभग सौ से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस को जाना। तो इसका जो एक प्रकार से ऐसे ही आपके political science का जैसे आज मैंने क्लास ली है, ऐसे ही लगातार आप लोगों के सोशियोलॉजी की क्लास आ जाएगी जल्द ही, ठीक है। सोशियोलॉजी के अलावा आपकी, आपकी और भी क्लास आएगी सोशियोलॉजी के साथ ही साथ जो है हिंदी की, अंग्रेजी की, ठीक है, संस्कृत की, और इसके अलावा पॉलिटिकल मतलब की एजुकेशन की, इकोनॉमिक्स की, ठीक है, शिक्षा शास्त्र की, इन सभी की क्लासेस आपकी आने आती मतलब कि आती रहेंगी। मिलिट्री साइंस की हो गई, साइकोलॉजी की हो गई, इन सभी की क्लासेस मैं जल्द ही आपके लिए प्रोवाइड करवाऊंगा। ऐसे ही क्लासेस आपके लिए हो जाएंगी। और बाकी जैसे ये मैंने मोबाइल पर पढ़ा दिया, स्क्रीन पर पढ़ा दिया, ऐसे ही डिजिटल बोर्ड पर भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगी, तो उसको लेकर के परेशान ना हो। अब चूंकि इस समय नवरात्रि चल रहा है, दुर्गा पूजा चल रहा है, तो इस दौरान एक प्रकार से बहुत हल्ला उल्ला मच रहा है, तो डिजिटल बोर्ड पर वॉइस ज़्यादा बहुत एक प्रकार से उससे डिस्टर्बेंस होता है, इस वजह से वहाँ पर मैंने नहीं पढ़ाया, आपको यहाँ पर फ़ोन के माध्यम से पढ़ा दिया। तो लगभग नवरात्रि तक ऐसे ही आपको पढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। फिर उसके बाद में आपको एक प्रकार से डिजिटल बोर्ड पर आपको मैं पढ़ाऊंगा। हालांकि ऐसे भी पढ़ाने में क्या होता है कि आपको बहुत जल्दी जल्दी क्वेश्चंस पढ़ा दिए जाते हैं। डिजिटल बोर्ड पर क्या होता है कि एक प्रकार थोड़ा टाइम लगता है उसको स्क्रॉल स्क्रॉल करने में, या फिर जैसा भी आप बताएंगे वैसा करा करवा दिया जाएगा, ठीक है। और इसका पीडीएफ जो होगा आपके पास सेंड कर दिया जाएगा। तो आप इसी प्रकार से पिछले तीन वर्षों से बनने वाले जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं हर एक सब्जेक्ट के मैं ढूंढ करके रख रहा हूँ। तैयारी खूब पहले से मैं कर रहा था ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की, लेकिन जब एक प्रकार से दो तीन विश्वविद्यालय की नोटिस आ गई कि ऑब्जेक्टिव पेपर होंगे, तो मैंने एक प्रकार से कहा कि अब आपकी ऑब्जेक्टिव परीक्षाओं की तैयारी करवा दी जाएगी, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।